तो गाइस देखिए, पीटेट का एग्ज़ाम लगा हुआ है 9 जून को। उसके लिए हम लोग एक्सपेक्टेड क्वेश्चन देखेंगे, जिसमें हम लोग जीके, Rajasthan GK, teaching aptitude, Hindi आदि क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, सबसे शक्तिशाली चोल शासक किसे माना जाता है? तो सबसे शासक, सबसे शक्तिशाली चोल शासक जो है वो माना जाता है ऑप्शन ए राजराज प्रथम को माना जाता है। अगला है, भारत माता का पहला चित्र किसके द्वारा बनाया गया था? तो ऑप्शन ए अवनींद्र नाथ टैगोर के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट है, आलमगीर नामा निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह का इतिहास है? तो ऑप्शन ए औरंगजेब का शासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस वार्षिक अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? तो देखिए ये हो जाएगा ऑप्शन बी लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है आपका। क्वेश्चन है आपका, कांग्रेस क्या है? कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? तो ऑप्शन सी आचार्य नरेंद्र देव। अगला है, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से किस महाजनपद की राजधानी चंपा थी? तो ऑप्शन डी अंग। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय इतिहास के गुप्त युग, युग से संबंधित है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी आर्यभट्ट द्वारा भारतीय खगोल विज्ञान में महत्वपूर्ण योगदान। अगला है, ऋग्वेद में एक हजार से अधिक स्रोत शामिल हैं, उन्हें किस नाम से जाना जाता है? उन्हें ऑप्शन डी सूक्त के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आपका देख लेते हैं क्या कहता है। क्वेश्चन है, सतलुज और काली नदियों के बीच स्थित हिमालय के भाग को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन ए कुमाऊं हिमालय कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लद्दाख के संबंध में सही नहीं है? तो ऑप्शन डी लद्दाख की साक्षरता दर केवल 7.16% है, ये सही नहीं है। बाकी के जो तीन हैं वो सही हैं, जैसे कि लद्दाख एक ठंडा रेगिस्तान है, लद्दाख भारत का केंद्र शासित प्रदेश है, लद्दाख में औसत बारिश प्रतिवर्ष 10 सेंटीमीटर है।
अगला है जमशेदपुर का पूर्व नाम क्या था, जहां Tata iron and steel company limited स्थित है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, साकची। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ओमकारेश्वर परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी से जुड़ी हुई है? तो ऑप्शन सी, नर्मदा नदी से जुड़ी हुई है। ओके, अगला आपका क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं, क्या कहता है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? खेतड़ी जो है ऑप्शन डी, तांबा के लिए प्रसिद्ध है। अगला है, भारत और उसके पड़ोसी देशों को मिलाकर भारतीय उपमहाद्वीप को उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है? तो ऑप्शन ए, क्षेत्र का विशाल आकार के कारण। अगला है, निम्नलिखित निम्न में से किस क्षेत्र में पीट मिट्टी पाई जाती है? तो ऑप्शन सी, उड़ीसा के तटीय क्षेत्र में पीट मिट्टी पाई जाती है। अगला क्वेश्चन आपका है, भारत में खनिजों के मानचित्रण और अन्वेषण के लिए कौन सी सरकारी एजेंसी जिम्मेदार है? तो ऑप्शन ए, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण। अगला है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को पर्यावरण और वन मंत्रालय द्वारा भारत का पहला समुद्री पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है? तो ऑप्शन ए, कच्छ की खाड़ी। अगला है, निम्न में से किस राज्य में शीत मरुस्थल जीवमंडल रिजर्व स्थित है? तो ऑप्शन सी, हिमाचल प्रदेश में। ओके, अगला क्वेश्चन आपका है, क्या है देख लेते हैं। हम जैव ईंधन में अल्कोहल के किन दो रूपों को शामिल करते हैं? तो ऑप्शन बी, मेथेनॉल और एथेनॉल। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व विभिन्न राज्यों में भूजल प्रदूषण के लिए जिम्मेदार है? तो ऑप्शन है फ्लूओराइड। अगला है, प्रसिद्ध पुस्तक आज भी खड़े हैं तालाब, तालाब अभी भी प्रासंगिक है, किसने लिखी है? तो इसका हो जाएगा, क्या हो जाएगा? Option D, Anupam Mishra. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है। निम्नलिखित में से किसे लोकप्रिय रूप से वाटरमैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? तो option C, Rajendra Singh. Next question है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को मुख्य रूप से ग्रीन हाउस गैस क्यों कहा जाता है? मेन रीज़न है इसका ऑप्शन ए, गर्मी को रोकता है इसलिए।
नेक्स्ट है U N F C C C का अर्थ क्या होता है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, United Nations Framework Convention on Climate Change. Next question आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आपका, देख लेते हैं। सुश्री बचेंद्री पाल ने इनमें से किस पर ध्यान केंद्रित करने के लिए एक अनूठा अभियान चलाया था? ऑप्शन डी, साहस की भावना। अगला है, अली अकबर खान निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र को बजाने के लिए प्रसिद्ध थे? Option D, sarod. अगला है, बुकर पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ये थे ऑप्शन सी, अरुंधति रॉय। अब हम लोग आगे के क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है। अपने ट्रिस्ट विद डेस्टिनी भाषण में निम्नलिखित में से किसने कहा था कि हमारी पीढ़ी के सबसे महान व्यक्ति की महत्वाकांक्षा हर आंख से हर आंसू को आंसू पोंछने की रही है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, जवाहरलाल नेहरू। अगला है, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय भौतिक विज्ञानी थे जिन्हें फाइबर ऑप्टिक्स का जनक कहा जाता है? तो option C, Narendra S Kapany. Next है, सेवा मतलब स्वनियोजित महिला संघ की संस्थापक का नाम बताइए जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो ऑप्शन ए, इलाबेन भट्ट। आगे के क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है। आगे का क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से किसे फ्रांस सरकार के सर्वोच्च सम्मान Chevalier de l'Ordre des Arts et des पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ऑप्शन बी, अरुणा साईराम। अगला है, निम्नलिखित में से कौन भारत के पहले व्यक्ति थे जिन्हें प्रतिष्ठित पित्तजक सॉरी पित्त पित्तजकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ऑप्शन सी, बीबी दोषी। अगला है, चित्तौड़गढ़ किले को किस वर्ष यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया है? तो ऑप्शन ए, 2013 में नामित किया गया है। अगला है, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 विजेता राजस्थानी पुस्तक आलेखुन अम्बा के लेखक कौन है? तो ऑप्शन बी, कमल रंगा। अगला क्वेश्चन आपका देख लेते हैं क्या है।
चौरासी खंभों की छतरी कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रट लेना। तो ये स्थित है ऑप्शन बी, बूंदी में स्थित है। अगला, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना वर्ष 1919 में कहाँ हुई थी? तो ऑप्शन सी, वर्धा में हुई थी। अगला है, जोधपुर क्षेत्र में ऊपरी जलाशय या झील के भूमिगत रिसाव जल को एकत्रित करने वाली बावड़ियों को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन बी, ऑप्शन डी हो जाएगा, झालरा कहा जाता है। अगला, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए गुरुमुख निहाल सिंह। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा नृत्य यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल है? तो ऑप्शन बी कालबेलिया नृत्य। अगला, जल विद्युत उत्पादन के लिए राणा प्रताप सागर बांध की स्वीकृत एवं स्थापित क्षमता कितनी थी? एक सौ बहत्तर मेगावाट। अगला, राजस्थान में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? ऑप्शन बी पच्चीस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रट लेना। अगला है, डॉक्टर सी वी रमन ने राजस्थान के किस शहर को गौरव का द्वीप कहा था? Island of glory. तो ऑप्शन सी जयपुर को कहा था। अब देखिए आगे के क्वेश्चन क्या हैं, वो भी देख लेते हैं। अगला है, किस भारतीय मेगा शहर ने ease of moving index E O M I India report 2022 में सर्वोच्च स्कोर किया? ऑप्शन डी पुणे ने किया। अगला है, प्रधानमंत्री मोदी ने किस शहर में भारत की पहली जल मेट्रो का उद्घाटन किया? तो ऑप्शन सी कोची। अगला है, जी भारत में G twenty space economy leaders meeting का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ऑप्शन डी बेंगलुरु। नेक्स्ट है, किस देश के प्रस्ताव पर संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएनजीए ने वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया, जिसे बहत्तर देशों का समर्थन प्राप्त था? तो ऑप्शन ए भारत। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका, दुबई में वैश्विक शिक्षा और प्रशिक्षण प्रदर्शनी में किस देश के मंडप का उद्घाटन किया गया? Option B Bharat. अगला, राजस्थान बजट 2023 की थीम को पूर्ण करें। बजट और आगे है बढ़त, और बीच में क्या होगा? राहत। ऑप्शन डी राहत।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस फिल्म ने हाल ही में वृत्तचित्र वृत्तचित्र लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर पुरस्कार जीता? तो द एलिफेंट विचर्स। अगला है, किस देश के उच्चायोग ने भारत में कारगिल में एक परियोजना के लिए अपने सरकारी अनुदान की घोषणा की? तो ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। गाइस अब हम लोग करेंगे हिंदी के क्वेश्चन, जिसमें है पहला क्वेश्चन, दुकान निम्नलिखित में से किस भाषा का शब्द है? तो दुकान जो है ऑप्शन सी फारसी भाषा का शब्द है। अगला, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध हैं? ऑप्शन डी पूजनीय, स्वास्थ्य और कृतज्ञ। सी वाला ऑप्शन सी हो जाएगा, बाकी के तीन ऑप्शन आपके गलत हो जाएंगे। अगला है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? गलत वाला बताना है। तो एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। जीवन और साहित्य में घोर संबंध है, यह गलत हो जाएगा। बाकी के तीन वाक्य जो हैं वो सही हैं, जैसे कि वी है, मुझे बहुत गुस्सा आता है, ये सही है। ऑप्शन सी, मैंने उसके मस्तिष्क सॉरी मस्तक पर टीका लगाया, यह भी सही है। यह एक ऐतिहासिक घटना है, यह भी सही है। अगला है, निम्नलिखित में से कर्तवाच्य है। तो ऑप्शन है रमेश खाना खा रहा है, यह वाला आपका हो जाएगा कर्तवाच्य। अगला, उसने उससे हंसा नहीं जाता, मैं निम्नलिखित में से कौन सा वाच्य है? तो इसमें देखिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी भाववाच्य। अगला, निम्नलिखित में से असुमेलित सुमेलित युग्म नहीं है, गलत वाला बताना है। तो ऑप्शन डी, बाकी के तीन सही हैं, जैसे कि उल्टे बांस बरेली मतलब असंगत कार्य करना, न उधो का लेना न माधो का देना, सब झमेलों से अलग रहना, ये भी आपका सही है, तैयार कर लेना, यह आ सकता है। अगला, कब्र में पाँव लटकाए बैठना, मौत के निटक निकट होना, ये भी सही है। अगला, अपने घर के गुणवान व्यक्ति की कोई कद्र नहीं, लेकिन बाहरी व्यक्ति को पूरा सम्मान के लिए उपयुक्त है। तो ऑप्शन बी, घर का जोगी जोगड़ा आन गांव का सिद्ध, ये हो जाएगा आपका। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। निम्नलिखित में से अशुद्ध युग्म है, गलत वाला बताना है। तो ऑप्शन सी, बाकी के तीन है सही है, जैसे कि कर्तवाच्य कौन सा है? पहला है मैं नहीं खाता, ये सही है। कर्मवाच्य के लिए क्या है? राधा से पुस्तक पढ़ी जाती है। और डी है कर्मवाच्य, भारत द्वारा नया उपग्रह छोड़ा गया। अगला, गेहूं शब्द का तत्सम शब्द कौन सा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार कर लेना। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए गोधूम। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से साहचर्य शब्द का विलोम शब्द क्या है?
तो ऑप्शन बी पार्थक्य। अगला, निम्नलिखित में से इंद्र शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन डी प्रभु। बाकी के तीन है देवेंद्र, पुरंदर और सुरपति। अगला है, दूध शब्द निम्नलिखित में से किसका पर्यायवाची नहीं है? तो ऑप्शन सी बारी का। बाकी के तीन सही हैं, जैसे कि क्षीर, पय और गोरस। अगला, दीर्घ सूत्री का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन ए हर काम में ज़रूरत से ज़्यादा देर करने वाला, देर लगाने वाला। अगला है, वचनामृत में कौन सा समास है? तो ऑप्शन बी कर्मधारय समास। अगला है, मितभाषी शब्द का अर्थ क्या है? मितभाषी शब्द का अर्थ है ऑप्शन डी जो कम बोलता हो। अगला है, दुष्ट अपनी दुष्टता कभी नहीं छोड़ता, यह किस लोकोक्ति से संबंधित है? तो ऑप्शन सी कभू निरामिष होए ना कागा, ये आपका सही हो जाएगा। अब हम लोग आगे के क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या कहता है। मजा चखवाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो ऑप्शन बी परिणाम भुगतवाना। अगला, दिल पसीजना मुहावरे का अर्थ क्या है? दिल पसीजना मुहावरे का अर्थ ऑप्शन डी दया का भाव जागना। अगला है, निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो आपको शुद्ध वाला बताना है। तो एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। ऑप्शन ए काम इन सबों ने किया है, नहीं किया, ये गलत। केवल यहाँ दो पुस्तकें, ये भी गलत। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, पानी से भरा एक लोटा लाओ, ये वाक्य शुद्ध हो जाएगा। अगला, जो बात पहले ना हुई हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है, तो ऑप्शन ए अभूतपूर्व। अगला है, सरोज शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो ऑप्शन डी विभावरी। बाकी के तीन है राजीव, जलज, पंकज, कमल। अगला, निम्न में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? तो ऑप्शन सी पावक is equal to पौधन अख, ऑप्शन सी राइट आंसर। अगला है, बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात वाक्यांश का अर्थ प्रकट करने वाला शब्द क्या है? तो ऑप्शन डी अतिशयोक्ति। अगला है, निम्न में से कौन से युग्म का अर्थभेद सही नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। बाकी के तीन सही, जैसे कि शब्द युग्म है अंतर अनंतर, इसका अर्थभेद क्या हो जाएगा? भेद और पश्चात बाद में। फिर उपल उत्पल, इसका हो जाएगा ओला कमल। फिर नारी नाड़ी, स्त्री और नब्ज, नाड़ी नब्ज के लिए होता है। अगला, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो शाम को ऑप्शन ए की तरह लिखते हैं। ओके, अगला देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है।
क्वेश्चन है आपका, धनवान शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो क्वेश्चन क्या पूछा था, धनवान शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो ऑप्शन डी आकिंचन। अगला छमाही में कौन सा समास है? छमाही में समास हो जाएगा ऑप्शन ए द्विगु समास आपका छमाही में हो जाएगा। अगला है साफ साफ में कौन सा समास है? तो साफ साफ में अव्ययीभाव समास। यहाँ पर द्विगु समास या द्वंद्व समास की अगर बात करें, आप कह रहे होंगे यहाँ पर योजक चिन्ह है, योजक चिन्ह के साथ अगर आप एक दूसरे का विलोम शब्द होता तो यहाँ पर द्वंद्व समास हो जाता, अगर नहीं है साफ साफ है तो यहाँ अव्ययीभाव समास। अगला, निम्न में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? तो ऑप्शन सी छत्र छाया को, छत्र छाया को ऐसे लिखते हैं ऑप्शन सी की तरह, तो ऑप्शन सी राइट आंसर। अगला है, आ उपसर्ग किस शब्द में नहीं है? उपसर्ग जो होता है वो आगे होता है, तो किस में नहीं है? आड़तिया में, ऑप्शन डी राइट आंसर। अगला, निम्न में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो ऑप्शन ए पंछी। अब देखिए प्रश्न संख्या एक सौ बयासी से एक सौ छियासी के लिए निर्देश है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गद्यांश को आप पढ़ सकते हैं, चाहे आप पढ़ के देखते हैं। अहिंसात्मक अभ्यास का मार्ग ही अलग है। फौज में प्रतिदिन कवायद, कसरत, क्रूरतापूर्ण शिकार इत्यादि कराए जाते हैं। आगे कहता है अहिंसात्मक अभ्यास इससे बिल्कुल भिन्न है। इसका साधन यदि एक शब्द में कहना चाहें तो बस संयम है। यहाँ संयम व्यापक अर्थ में उन तमाम नियमों के लिए व्यवहृत किया गया है जिनका जिक्र धर्म ग्रंथों में पाया जाता है। आगे कहता है ये साधारण सदाचार के नियम सख्ती से पालन करके सीखे जाते हैं। इन सब नियमों का झुकाव अहिंसा और सत्य की ओर ही होता है। गांधी जी ने बार बार लिखा है कि ईश्वर पर विश्वास इसका एक बहुत बड़ा सहायक होता है। यदि इस अहिंसात्मक प्रवृत्ति को जागृत और पुष्ट करने में समय लगाया जाए, बचपन से ही अभ्यास कराया जाए और इस पर पूरा ध्यान दिया जाए। ओके, आगे कहता है तो निर्भयता इत्यादि जो इसके मुख्य बाह्य रूप से बाह्य रूप देखने में आते हैं अवश्य ही प्राप्त किए जा सकते हैं। यह कहना कि मनुष्य यह मनुष्य के लिए संभव नहीं है, बेबुनियाद बात है। और आगे कहता है क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश का सर्वाधिक उपयुक्त शीर्षक कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अहिंसात्मक अभ्यास का मार्ग, क्योंकि यहाँ पर अहिंसा के बारे में बात की गई है। ओके, अगला है उक्त अनुच्छेद में फौजी की गतिविधियों का इसलिए उल्लेख किया गया है कि, तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, क्योंकि अहिंसात्मक की बात कर रहे हैं तो अहिंसात्मक अभ्यास की उससे पृथकता प्रतिपादित की जा सके। ओके, अगला निर्भयता आदि गुणों को सीखने के लिए आवश्यक क्या है? अभी पढ़ा था, ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बचपन से ही अहिंसात्मक प्रवृत्ति का अभ्यास करोगे तभी। अभी पढ़ा था पूरा पैराग्राफ में। अगला गद्यांश के अनुसार धर्म ग्रंथों में सर्वाधिक बल दिया गया है, तो अभी पढ़ा था ऑप्शन ए सदाचार के नियमों पर। अगला है व्यवहत शब्द का पर्याय क्या होता है? तो आचरित। निम्नलिखित में स्वर संधि का उदाहरण नहीं है। पित्राज्ञा है, गिरीश है, भानुदय है, लेकिन मनोरथ नहीं है। अगला निम्नलिखित में से संयुक्त स्वर है, तो ऑप्शन ए ए। अगला निम्नलिखित में से कंठ व्यंजन नहीं है, तो ऑप्शन डी टा। अगला निम्नलिखित में से सुमेलित युग्म नहीं है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी विसर्ग संधि उल्लास। बाकी के तीन सही हैं। स्वर संधि अन्नाभाव में है, विसर्ग संधि निश्चय में है, स्वर संधि देवेंद्र में है। अगला अज्ञान शब्द में निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? उपसर्ग जो होता है वो आगे होता है, तो इसमें आ उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है। निम्नलिखित में से तैराक शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? प्रत्यय पीछे होता है, तैराक, आँख, आँख प्रत्यय निकल रहा है, तो option A is right answer. अगला है निम्नलिखित में से उपसर्ग से बना हुआ शब्द नहीं है, तो आगोश। अगला है निम्नलिखित में प्रत्यय का योग अशुद्ध है, तो ऑप्शन सी त्याग धन ई त्यागी। अगला है हिंद महासागर निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञा है? तो ऑप्शन बी व्यक्तिवाचक। अगला है कोई और कुछ निम्नलिखित में से कौन सा सर्वनाम है? तो ऑप्शन बी अनिश्चयवाचक। अगला निम्नलिखित में से सुमेलित विलोम युग्म नहीं है। अनुकूल समकूल ये गलत है। बाकी के तीन से अर्थ का इति होता है, अंधकार का प्रकाश होता है, अर्थ का अनर्थ होता है विलोम शब्द। अगला है निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य नहीं है, तो ऑप्शन सी बाकी के तीन मिश्र वाक्य हैं। जैसे कि मैंने शीला से कहा कि, देखिए मिश्र वाक्य बन गया, भाई मेरे साथ चले। जो झूठ बोलता है कामा लगा, मिश्र वाक्य बन गया। मैं एक ऐसे डॉक्टर से मिला, कामा लगा, मिश्र वाक्य बन गया। अगला मोहन ने भोजन किया में कर्म क्या है, तो इसमें देखिए कर्म हो जाएगा भोजन। निम्नलिखित में से विदेशी शब्द नहीं है, तो बधिर। गाइस अब कुछ क्वेश्चन टीचिंग एप्टीट्यूड के देख लेते हैं, जैसे कि शिक्षक अपने पेशे के कौशल और कला को किसके द्वारा सीख सकता है, तो ऑप्शन ए टीवी कार्यक्रमों का निरीक्षण। अगला है बीएड। बीएड में सूक्ष्म शिक्षण संचार कौशल के लिए ज़रूरी है, तो ऑप्शन ए आत्म मूल्यांकन के लिए। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति और संबंधित गतिविधियों के बारे में जानकारी क्या दिखाती है? तो ऑप्शन सी एक शिक्षक के व्यावसायिक हित। ओके, तो देखिए इसके लिए आंसर क्या होगा? इसके लिए आंसर क्या होगा? एक शिक्षक की कमाई क्षमता दिखाती है। ओके, और ऊपर वाला क्या कराया था? ऊपर वाला था विभिन्न कौशल के विकास के लिए, मैंने आपको करवा दिया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, जितना अधिक आत्मविश्वास से आप निर्देश देते हैं, यहाँ क्या भरेंगे, के कारण कक्षा की सकारात्मक प्रतिक्रिया की संभावना उतनी ही अधिक होती है। तो ऑप्शन है आवाज़ के उपयोग। अगला, अच्छे शिक्षकों के लिए क्या आवश्यक है? अच्छे शिक्षकों के लिए ऑप्शन सी अंतर्वैयक्तिक कौशल और पारस्परिक क्षमता दोनों आवश्यक है। अगला, उत्कृष्ट और प्रभावी संचार निम्नलिखित तत्वों की विशेषता है, उन्हें उचित क्रम में व्यवस्थित करें। तो इसके लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। पहले देखिए बदलने के लचीलापन, फिर जानना, उसके बाद ध्यान देना, फिर कार्रवाई करना। तो गाइस देखिए आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.